हेलो फ्रेंड्स मैं आपका दोस्त हर्ष और प्रदीप का डेकुरेटर मैं आपका सवागस करता हूँ आज मामारे पास आई है ब्रीजा बेस मोडल और इसमें इश्यू यह है कस्तुमर का कि रियर बैक साइड में इसमें सीट में हेड्रेस्ट नहीं होता है अब इसमें से हम अपनी फॉर्म उतार चुके है और इसमें यह पीछे की सीट की तरफ लगाया जाते हैं ताकि उसमें वेल्डिंग की जा सके उसको वेल्डिंग करके इस वर्को को आगे बढ़ाया जाता है ताकि इसमें वेल्ड होके उपर से पूरा फिटिंग प्रॉपरली मजबूत हो सके welding करने के बाद इसके उपर प्राइमर अटेच कर दिया जाता है ताकि रस्टिंग ना हो इस पे अब इसमें हम फॉर्म उपर एड़ कर चुके हैं जो सीट की प्रॉपरली फिटिंग होती है उसको प्रॉपरली हम फिट करेंगे और यह आपको चुक कराएंगे कि हेड़ेस्ट की फिटिंग प्रॉपरली कैसे होगी यह लॉप्ड होते हैं जो कमपनी के लॉप्ड उसमें लग क्याते हैं उसको हमने प्रॉपरली इसमें फिट कर दिया है अब इसमें हेड्रेस्ट को fit करेंगे और चक कराएंगे आपको लॉक को फिक्स करने के बाद हम इसमें हेड्रेस्ट को भी स्टॉल करेंगे ताकि properly fitting ने इसको चक करेंगे ये इसमें हमने हेड्रेस्ट को लगाया है और properly हम अब इसमें चक करेंगे कि इसको हेड्रेस्ट को properly fitting मिली है कि नहीं मिली पूरी tight fitting होती है जैसे company के original fitment होती है अब इसको हम निकालने के बाद इसका properly हम seat cover इसी के साथ ऊपर एड्रेस्ट कर देंगे इसमें झालने कि मेड़ी तो नहीं मिली को चल जब एड़ी इसमें जए के के जए्रेस्ट करें हैं है ecosmm कर दो सीट में प्रॉपरली पीछे नेट बोल्ट जो होते हैं उसको टाइट कर देंगे ताकि कोई इशू ने रहे कि सीट ढीली है उसको प्रॉपरली टाइट कर दिया जाएगा तो यह हमने मारूती के जन्यून हेड़ेस्ट ब्रीजा बेस मॉडल में फिट की हैं चक करिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करिएगा कमेंट करिएगा थैंक यू झाल